टेंथ क्लास का एक और नया चैप्टर जिसका नाम क्या है? तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, ठीक है ना? तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ़ एलिमेंट्स, ठीक है ना? हमारे पास क्या है कि हमारे आसपास बहुत सारे क्या है, पदार्थ हैं, और वे जितने भी हैं पदार्थ सभी के सभी तत्वों से मिलकर के बने होते हैं ना। और तत्व में क्या होते हैं? परमाणु होते हैं। तो परमाणु यानी कि तत्व एक तो है नहीं, आज की डेट में टोटल 118, कितने? 118 जो तत्व हैं वो खोजे जा चुके हैं, ठीक है। उस 118 में से 93 तत्व ही जो होते हैं हमारे, 94 है, हाँ 94 तत्व हैं जो प्रकृति में पाए जाते हैं, ठीक है।
नाइन्टी फोर है।
बाकी तत्व जो होते हैं वो मानव द्वारा निर्मित होते हैं, ठीक है ना, मानव ने ही बनाए हैं। तो मानव द्वारा निर्मित जो तत्व है उसकी बात नहीं होगी, बात होगी जो प्रकृति में पाए जाते हैं उन तत्वों, ठीक है ना। तो सबसे पहले यहाँ पर आता है कि जब एक तत्व था, जब फिर दो तत्व हुआ, फिर तीन तत्व हुए, फिर चार तत्व हुए, तो जब तक कम थे तत्व तब तक तो उनको पढ़ना लिखना आसान था, है ना, उसके बारे में जानना था आसान था। लेकिन जब जब तत्वों की खोज हो गई, बीस से ऊपर हो गए, तीस हो गए, तब उन्हें दिक्कत होने लगी, तब उनको प्रॉब्लम आने लगी कि यार इन तत्वों को ना कैसे रखा जाए, इनकी इनका अध्ययन आसान कैसे किया जाए, उनमें उनको समस्याएँ उत्पन्न होने लग गई, ठीक है ना। तब वैज्ञानिकों के दिमाग में आया कि क्यों ना इन तत्वों को वर्गीकृत किया जाए, है ना, इसको क्लासिफाई किया जाए। तो क्लासिफाई करने के लिए उनके दिमाग में अलग-अलग आइडियाज आए, ठीक है ना, टेक्निक आए कि भाई ऐसे करना चाहिए, ऐसे करना चाहिए, ठीक है ना। तब उन्होंने, तब क्या हुआ, अलग-अलग वैज्ञानिक आए, उन्होंने तत्वों को क्लासिफाई करना प्रारंभ किया। क्लासिफाई का मतलब होता है अलग-अलग करना, पृथक करना, ठीक है ना, यानी एक शब्द में आप कह सकते हो वर्गीकरण करना, ठीक है ना। अब यहां पर क्वेश्चन ये आता है कि इनको क्लासिफाई करने की जरूरत क्यों पड़ी, जरूरत क्यों पड़ी। आप लोग मेडिकल स्टोर पे वगैरह पे जाते हो, पर्ची देते हो और जा करके जो होता है वहां पर फार्मासिस्ट वो, वो लेकर के पर्चा और पढ़ के दवाई जाता है, ले आता है, है कि नहीं? क्या हो जाएगा, ढूंढता है चार घंटे तक?
नहीं।
नहीं ना, चार घंटे तक वहां पर ढूंढता नहीं है। लेकिन अगर आपसे बोलूं कि जाकर लेकर आओ पैरासीटामोल, आप ले आओगे?
नहीं।
तुम ढूंढते रह जाओगे कि नहीं, घूमोगे इधर उधर इधर उधर, है ना, देखोगे। क्योंकि उसने क्या कर रखा है, फार्मासिस्ट ने अपने मेडिकल स्टोर में जो दवाइयां हैं उसको लगाया हुआ है सिस्टमेटिक तरीके से, ठीक है ना। उन्होंने उसे क्लासिफाई कर रखा है कि इधर की तरफ कैप्सूल है, इधर सामने की तरफ सिरप है, इधर इंजेक्शन है, ठीक है ना, इधर बैंडेज है, इधर ट्यूब है, है ना, क्रीम है।
अरे शर्मा गया मैंने कहा तो।
क्या मैं तो नीचे देखने लग गया।
क्रीम का मतलब होता है कोई भी ट्यूब, दर्द हो सकता है, है ना। वो शर्मा गया सोच करके क्रीम की बात कर रहे हैं, गोरा होने वाला।
नहीं भैया।
फेयर एंड लवली की बात कर रहे हैं, ग्लो एंड लवली हो गया अब तो, है क्यों?
आपको लगाना का शौक।
हम तो वो लगाते हैं, संतूर से नहाते हैं, स्मार्ट हो जाते हैं, आंटी घबरा जाती, कहती है अभी तक अभी तक स्मार्ट लग रही है। <laughs> ठीक है, तो तत्वों का हमें क्या करना है, क्लासिफिकेशन करना है। इसलिए जरूरत पड़ती है क्योंकि पढ़ाई जो है आसान हो जाए, ठीक है ना। तत्वों को खोजना आसान हो जाए। अगर आज के दौर में कोई बोलेगा कि बताओ सोडियम कहाँ है, तो हम बोलेंगे सोडियम आवर्त सारणी के पहले समूह में है, पहले समूह में है, ठीक है ना, और तीसरे आवर्त में है। तीसरे तुरंत बोल देंगे, तुरंत मिल जाएगा। किसी ने कहा कि बताओ सोडियम की जो संयोजकता होती है कितनी होती है, हम कहेंगे एक होती है, क्योंकि पहले समूह में है तो पहले समूह में जितने भी तत्व हैं सबकी संयोजकता एक होती है। अब हमसे किसी ने पूछा कि बताओ रबेडियम है ना, सीजियम, ये तत्व है ना, सीजियम तत्व है, तो सीजियम का बताओ क्या होता है, तो मैं जान जाऊंगा सीजियम भी सोडियम वाले समूह में होता है, तो सीजियम का भी प्लस एक होता है संयोजकता, है ना। ऐसे बात करेंगे, यानी कि हमें अध्ययन करना हमारे लिए आसान हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब क्या है देखो, तो ये कह रहा है कि हमारे आसपास के सबस्टांस या फिर कह सकते हो पदार्थ, तत्व, मिश्रण एवं यौगिक के रूप में उपस्थित रहते हैं। ये रिमोट हो गया, ये हमारा टेलीफोन हो गया, ये इसकी टोपी हो गए, सभी चीजें जो आपको दिखता है अपने आसपास, ये सब क्या है, पदार्थ है, उनमें अलग-अलग मिश्रण है यौगिकों का, ठीक है ना। यौगिक होते हैं चीनी, ये भी है ना, सब कुछ क्या है, यौगिक है, ठीक है। तो वो सब तत्वों से मिलकर के बने हुए हैं। अब तत्व क्या होते हैं, देखो तत्व वो होते हैं पदार्थ जो एक ही प्रकार के अणुओं से मिलकर बने हैं, तत्व कहलाते हैं। समझे आप लोग? एग्जाम्पल देखो, सोडियम, सोना, मैग्नीशियम, ठीक है ना, ये सब तत्व हैं।
सोडियम।
क्या है, ठीक है ना। और जैसे सोडियम तत्व है तो सोडियम के अंदर सारे परमाणु सोडियम के होते हैं। सोडियम का क्या होता है परमाणु का प्रतीक पता है? नहीं पता? Na होता है। Na मतलब नाट्रियम, ये लैटिन शब्द है और अंग्रेजी में कहते हैं उसको सोडियम, ठीक है ना।
तो सोडियम, सोना, मैग्नीशियम, ये सब क्या है? ये सब उदाहरण है तत्व के, ठीक है ना। अब आता है अभी तक टोटल 118 तत्व जो है वो खोजे जा चुके हैं और हमें ज्ञात है। उस 118 तत्वों को हमें क्या करना है? वर्गीकृत करना है, ठीक है। तो हम अपने टेंथ क्लास के लेवल पे तो थोड़ा सा सीखेंगे, ठीक है ना। बाकी इसके बारे में जो डिटेल आता है पूरा, है ना, वो कहाँ पर आता है? इलेवेंथ क्लास में, ठीक है ना। देखो अभी हमसे कह रहा है कि क्लासिफिकेशन की आवश्यकता क्यों पड़ी है ना, क्लासिफिकेशन की आवश्यकता क्यों है? तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, ठीक है ना। मेंडलीफ भी कर चुका है, इससे पहले प्रारंभ जो हो चुका है, सबसे पहले जो कोशिश किया था वो डोबेराइनर ने किया था। किसने? और भी साइंटिस्ट कुछ आए थे, ठीक है ना, उसका इसमें नाम नहीं है, लेकिन सबसे पहले आया कौन? डोबेराइनर। डोबेराइनर ने क्या किया था वो अभी हम लोग आगे ना सीखेंगे डिटेल में। फिर कौन आया? न्यूलैंड्स आया था, अष्टक का सिद्धांत दिया उसने, ठीक है ना। फिर बाद में कौन आया था? मेंडलीव आया था। मेंडलीव ने उसके विलक्षण गुण दिए, ठीक है ना, खूबियां बताई और फिर उसकी कमियां भी रह गई, किसकी? मेंडलीव की। और फिर कौन आता है? आधुनिक आवर्त सारणी। आधुनिक आवर्त सारणी कैसी है, कैसी दिखती है, सब पढ़ाएंगे आपको, ठीक है ना। और आधुनिक आवर्त सारणी, तो सबसे पहले हमारा टॉपिक लिखेंगे हम लोग। आप <clears throat> लिखो अध्याय पांच तो मत लिखो, लिखो तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, ठीक है ना, नाम डालो चैप्टर का, लिखो तत्व, लिखो सबसे पहले हेडिंग करो तत्व। तो तत्व में लिखो ऐसे पदार्थ जो एक ही प्रकार के अणुओं से मिलकर बने हैं तत्व कहलाते हैं। एग्जाम्पल लिखो इसमें सोडियम, सोना, मैग्नीशियम, ठीक है। अभी तक कितने हैं तत्व? कुल 118 तत्व ज्ञात है, ठीक है ना। लिखो इसको, देखो लिखो हेडिंग वर्गीकरण की आवश्यकता। क्या लिखेंगे? वर्गीकरण की आवश्यकता। क्यों पड़ी इसकी आवश्यकता? तत्वों को सुव्यवस्थित ढंग से पढ़ने के लिए, तत्वों को सुव्यवस्थित ढंग से पढ़ने के लिए और उसके अध्ययन को आसान बनाने हेतु उनको वर्गीकृत किया गया। समझ में आया क्यों करते हैं उसको हम लोग क्लासिफाई? क्योंकि हम उसको आसानी से पढ़ सकें, ठीक है ना, उसका अध्ययन आसान हो सके, इसलिए क्या करते हैं, तत्वों को सुव्यवस्थित ढंग से उसको उन्होंने लगाया। इसको हम लोग बोलते हैं क्या? तत्वों का वर्गीकरण, ठीक है ना। करने की क्या पड़ी आवश्यकता पड़ी, इसलिए हम उसको इजीली पढ़ सके, अध्ययन कर सके उसको। लिखो इसको, ठीक है ना। तो क्लासिफिकेशन करने के लिए सबसे पहला वैज्ञानिक कौन आएगा? डोबेराइनर, ठीक है ना। डोबेराइनर वैज्ञानिक का नाम है।
ठीक है, उसने क्या करा, तत्वों को लिया, तीन तत्वों के बनाए। जो तीन तत्वों को हम लोग करते हैं ना, उसे बोलते हैं ट्रिपलेट, हिंदी में कहते हैं हाँ, डोबेराइनर के त्रिक बोलते हैं। तीन मतलब होता है ट्राई, ट्राई मतलब होता है त्रिक, ठीक है ना। हम इसे ट्रेड कहते हैं अंग्रेजी में, टी आर आई ए डी ना, ट्रेड बोलते हैं। जब तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के अनुसार क्या होता है, हम उसको अरेंज करते हैं तीन तत्वों में। देखो ये क्या इधर कैल्शियम, स्ट्रोंशियम और बेरियम। आप इसको छोड़ो, आप ये देखो सबसे बेस्ट जो है ना इसका एग्जाम्पल है वो <coughs> इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल वो ये है लिथियम। देखो ये लिथियम हो गया, दिख नहीं रहा है ना, देखो ये लिथि ये लिथियम हो गया, ये हमारे पास कौन आ गया, सोडियम, और ये क्या हो गया, ये तीनों के तीनों ऑर्डर में है। मतलब ये देखो लिथियम आता है पहले, फिर सोडियम और फिर पोटेशियम। इसका तो छह होता है परमाणु भार, इसका होता है तेईस और इसका होता है उनतालीस, ठीक है ना। इसने क्या करा, डोबेराइनर ने तीन तत्व लिए, कम भार वाले को पहले रखा, अधिक भार वाले को उसके बाद में, और सबसे अधिक भार वाले को सबसे नीचे लास्ट में। तीन तत्व लिए, तीनों तत्व के तीनों तत्व के अंदर क्या किया उसने, पहले वाले का और तीसरे वाले का, पहले वाले तत्व का और तीसरे वाले तत्व का परमाणु भार को जोड़ करके दो से भाग कर दिया, दो से, इसे कहते हैं औसत। क्या बोलते हैं, औसत कहते हैं। तो छह प्लस उनतालीस, छह प्लस उनतालीस को भाग करें दो से कितना आएगा, देखो छियालीस बटे दो आएगा ना, और दो से भाग देंगे तो तेईस आएगा, कितना आएगा, और तेईस भार होता है किसका, बीच वाले तत्व का, ठीक है ना। तो डोबेराइनर ने क्या करा, तीन तत्व लिए, तीनों तत्व में से प्रथम का और लास्ट वाले का, तीसरे तत्व का परमाणु भार को जोड़ करके दो से भाग कर दिया, तो बीच वाले तत्व के भार के बराबर निकल के मान आ जाता है, ठीक है ना। इसी ये उसने क्या किया, तीन तीन तत्वों का ट्रिपलेट बनाया, ठीक है। और इन तीन तत्वों को उन्होंने एक साथ क्या कहा, उन्होंने कहा ट्रेड, यानी कि त्रिक कहा, ठीक है ना, त्रिक बोला उसने इसको, क्यों कहा, तीन तत्व है ना, तीन को बोलते हैं ट्रेड। अब क्या हुआ, ऐसे कैल्शियम है, स्ट्रोंशियम है और बेरियम है, इस पहले वाले का और तीसरे वाले का जो भार होगा, अगर हम जोड़ करके दो से भाग कर देंगे ना, तो ये वाला भार निकल के आएगा लगभग लगभग, ठीक है ना। ऐसे ही क्या करा, इसका Cl का, Br का, I का, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, जब इन तत्वों के भार को जोड़ करके पहले का और तीसरे का भाग दिया गया तो बोरोमीन के बराबर निकल के आया, ठीक है ना। तो आपने ये लिख दिया,
नहीं।
इसके बाद आप क्या लिखो, हम्म
भैया यहाँ पे इसको उनतालीस को छह में छियालीस आएगा वो छियालीस आएगा पैंतालीस आएगा।
अच्छा इसका सात होता है, ये छह की बजाय ना सात होता है, ठीक है ना। आप यहाँ पे सात लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे सात लिखेंगे तब आएगा, वो बाय मिस्टेक हो गया, ठीक है ना। देखो यहाँ पर सात आएगा, ठीक है। तो सात प्लस उनतालीस होता है कितना, छियालीस, और दो से भाग देंगे तो तेईस। आपको सबसे पहले क्या करना है, ये डेफिनेशन लिखनी है। क्या करनी है, देखो तीन तत्वों के समूह प्राप्त होते हैं जिन्हें कहते हैं ट्रिक नहीं त्रिक कहा गया, ठीक है ना। त्रिक के मध्य तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का माध्य होता है। माध्य का मतलब होता है कि बीच का, बीच का नहीं औसत बोलते हैं। जितने भी तत्व होते हैं ना, सबको भार को जोड़ करके जितनी संख्या है तत्वों की उससे भाग करते हैं, ठीक है ना। मान लो अब यहाँ पर कितने बच्चे बैठे हुए हैं, दो, दो, चार, दो, छह, सात बच्चे बैठे हुए हैं। तो सातों बच्चों का मुझे औसत निकालना है, माध्य निकालना है, तो सातों बच्चों के भार को जोड़ दूंगा और सात से भाग कर दूंगा, क्या निकलेगा, औसत। क्या निकलेगा, औसत भार निकलेगा, ठीक है ना। यहाँ पर भी वही करा उन्होंने। तो आप लोग यहाँ तक लिखो, इसकी डेफिनेशन लिख दिया। उसके बाद में आपको एग्जाम्पल लिखना है। क्या लिखना है, एग्जाम्पल लिखना है। और एग्जाम्पल में देखो आपको ये लिखना है फटाफट से, मैं बता रहा हूं कैसे लिखना है। इसमें लिखो एग्जाम्पल, लिथियम का भार होता है कितना, सात, सोडियम का भार होता है तेईस, ठीक है। और, और कौन रहेगा, पोटेशियम का भार होता है उनतालीस, ठीक है ना। तो सोडियम का जो भार होगा, Na का भार वो इक्वल होगा किसके, देखो ये इक्वल होगा उनतालीस प्लस सात बटे में दो। उनतालीस भार है किसका, पोटेशियम का, तो सात किसका है, लिथियम का। दोनों को जोड़ेंगे तो आएगा तेईस, भाग करके दो से, ठीक है ना। छियालीस जोड़ करके आएगा, दो से भाग देंगे तो तेईस आएगा। इसे बोलते हैं सोडियम का भार, ठीक है ना। ये हमारा क्या एग्जाम्पल लिखो। ये एग्जाम्पल लिखने के बाद में क्या करना है, हमको ये लिखना है। देखो ये एग्जाम्पल हो गए ना, डोबेराइनर के ट्रेड हो गए, एक हो गया, दो, पहला तो देखो ये एक ट्रेड ये हुआ, दो ट्रेड ये हुआ और तीसरा हमारा ये हुआ। पेपर में अगर क्वेश्चन आएगा कि ट्रेड के एग्जाम्पल लिखो तो आप ट्रेड के एग्जाम्पल ये लिखोगे, ठीक है ना। तीनों को एक ट्रेड हो गया, दो ट्रेड और तीन ट्रेड, ठीक है ना। ये कुछ ही बना पाया, फिर फेल हो गया ना, इसलिए सबका नहीं बना, कुछ ही तत्वों का बना, सबके नहीं बन पाए, ठीक है ना। तो इसको लिखो फटाफट से। हाँ ये वाला बनाओ, ये वाला बनाओ, तीनों, ठीक है ना।
तो ये भी लिख लूँगा।
हाँ हाँ पहले आप एग्जाम्पल डाल के वो लिखो, लिख दिया आपने, उसके बाद में आपको ये लिखना है, ये लिख दिया और फिर आप ये लिख दो, ठीक है।
नहीं
देखो इसमें क्या है, ये कौन है, कैल्शियम कितना है, चालीस, कितना है, देखो कैल्शियम का भार चालीस प्लस एक सौ सैंतीस पॉइंट तीन और ये चालीस पॉइंट एक था, अब बटे में करेंगे दो, तो देखो चालीस मान लो ना, चालीस प्लस एक सौ सैंतीस मान लो, बटे दो से भाग कर दो, तो लगभग लगभग कितना आएगा, सैतासी आएगा। देखो जोड़ते हैं इसको पहले, सात जीरो सात, इधर जोड़ लेते हैं ना अपन लोग, ठीक है, तो इधर सात जीरो सात हो गया, तीन और चार फिर से सात हो गया, एक का एक आ गया बटे दो, दो बटे कितना होता है सोलह, है ना, एक इधर दो बटे सोलह, अठासी पॉइंट पांच आ रहा है, ठीक है ना, कितना आ रहा है अठासी पॉइंट, वो हमने अप्रोक्सीमेटली लिया ना, तीन और चार ने किया इसलिए, ठीक है ना, तो ऐसे निकल के आएगा ना अठासी पॉइंट पांच, मतलब आसपास ही आता है लगभग लगभग, ठीक है ना। तो ये क्या बना उसका ट्रिक बना, तो आप इसमें ये एग्जाम्पल भी डाल सकते हो, ठीक है ना, दोनों एग्जाम्पल आपके हो गए, समझे भाई। कॉपी करो इसको, देखो ये हमारे हो गए ट्रेड्स। देखो तो ये डोबेराइनर भैया जो है ना ये फेल हो गए, क्या हो गए, फेल हो गए। उसके समय पे जितने तत्व थे उसमें से केवल तीन ही बना पाए, तीन तीन के ट्रिपलेट केवल तीन ही बना पाए, ठीक है ना, और बाकी तत्व ऐसे ही रह गए बेचारे। तो सबको स्थान स्थान कह लो या कह लो क्लासिफिकेशन नहीं कर पाए सबके, है ना, ये क्या हो गए, ये फेल हो गए। तो अब फेल में क्या हुआ, उस समय तक ज्ञात तत्वों में केवल तीन ही बन पाए, क्या त्रिक, ठीक है ना, तीन ही त्रिक ज्ञात कर सके थे, ठीक है ना, बाकी तत्वों को नहीं हो पाए। तो क्लासिफिकेशन किसने कोशिश तो करी, कोई बात नहीं, कोशिश कर रही, प्रयास किया, कुछ हुए, सफल हुए थोड़े से, है ना, तभी तो हम उसको पढ़ रहे हैं आज। अब अगला कौन है, न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत। कौन है, न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत। इसने भी बड़ी कोशिश करी, इसने क्या करा पता है, न्यूलैंड ने क्या करा, न्यूलैंड ने बोला दुनिया को कि अगर हम तत्वों को उसके बढ़ते हुए परमाणु भार में लगाएंगे तो पहले तत्व का और आठवें तत्व का गुणधर्म समान होता है। क्या होता है, पहले तत्व का और आठवें तत्व का गुणधर्म समान होता है, ऐसा कहा किसने, न्यूलैंड ने, ठीक है ना। तो न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत, अष्टक का मतलब आठ होता है। बताओ आप जब संगीत के उस सुर में गाते हो, सा रे गा मा पा धा नी, सात हो गए ना, फिर क्या करते हैं, फिर से बोलते हैं क्या, सा रे गा मा बोलते हैं ना, तो सा रे गा मा पा धा नी तक तो सा, सारे गामा पा धा नी नी तक क्या हो गया? सात हो गए, फिर सा, फिर से पहला वाला हो गया, है ना? तो सारे गामा पा धा नी सा से क्या करा इसने? अपने इसको तुलना करा, ठीक है ना? यानी ये कहना चाह रहा है कि प्रत्येक तत्व में पहले तत्व का और आठवें का गुणधर्म क्या होता है? समान होता है, अगर हम उसको बढ़ते हुए परमाणु भार में लगाएँगे तो। देखो, न्यूलैंड ने तत्वों को बढ़ते परमाणु भार के ऑर्डर में व्यवस्थित किया तो पाया कि प्रत्येक आठवें तत्व के गुण पहले तत्व के समान थे, ठीक है ना? ऐसा कहा उसने। इसकी तुलना संगीत के अष्टक से की गई, इसलिए इसे अष्टक का सिद्धांत कहते हैं, ठीक है ना?
कहते हैं।
देखो, लिथियम एवं सोडियम धातु के गुण समान होते हैं। देखो यहाँ पर क्या है, एच उस उस समय ना एच नहीं था, उस समय एच नहीं था, ये तो बाद में खोज हुआ ना। चलो मान लो एच हो गया तो सा रे गा मा पा धा नी, नी हो गया ना। देखो सा ये आ गया एफ, तो ये भी एक, एक इलेक्ट्रॉन लेता है, ये भी एक लेता है, ठीक है ना। तो उस समय ये नहीं थे, आप देखो ये उस समय नहीं थे, तो इसका मैच हो रहा ना इससे, और इसका इससे मैच होता है। ऐसे ही लिथियम का सोडियम का गुण कैसे होते हैं? समान होते हैं, एक जैसे होते हैं। बेरिलियम का और ये मैग्नीशियम का भी समान होते हैं, बोरोन का एल्यूमिनियम का भी समान होते हैं। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छह सात, और क्या आ गया, सॉरी इधर आठ आ गया ना। ऐसे लिथियम का स्टार्ट करो तो यहाँ से, यहाँ से गिनो, एक दो तीन चार पाँच छह सात, फिर आठ, मैच हो रहा है ना। प्रत्येक में आठवें का मैच हो जाएगा गुण। कहीं से करो स्टार्ट, यहाँ से देखो एक, एक ही हो गया, तो आठवां फिर यहीं पर आप पहुंचेगा, है ना,
और फिर ये यहाँ ही पहुंचेगा।
इसका यहाँ पहुंचेगा। तो हर एक का गुण क्या हो रहा है, बिल्कुल समान है। तो अष्टक का सिद्धांत यही कहता है कि अगर आप परमाणु भार को बढ़ते हुए ऑर्डर में लगाओगे तो प्रत्येक पहले तत्व का जो होगा गुणधर्म वो आठवें तत्व के बिल्कुल समान होगा, ठीक है ना। ये बिल्कुल ऐसा होगा जैसे कि संगीत में सुर होता है, सा रे गा मा पा धा नी, सात हो गए, फिर सा फिर से स्टार्ट होता है, ठीक है ना। सा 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 रे सा रे गा मा रे पध नी सा, ठीक है ना। इस प्रकार से क्या होता है, संगीत के स्वर है ये, ठीक है ना। इसको आप लिखो, तालिका बनाओ अपने नोट्स बुक में, ठीक है ना। चलो हाँ जी, पूरा लिखो, अच्छे से नोट्स बनेंगे पूरा। अष्टक का सिद्धांत लिखो हेडिंग, और उसमें लिखो न्यूलैंड ने तत्वों को बढ़ते परमाणु भार के ऑर्डर में व्यवस्थित किया, तो पाया कि प्रत्येक आठवें तत्व के गुण पहले तत्व के समान थे, ठीक है ना। ये है नियम, आपको ये लिखना है, एग्जाम्पल में आपको ये सब लिखना है, ठीक है ना। ये पूरा बना के दिखाना है, ठीक है ना। हम लोग अब करते हैं नेक्स्ट क्लास, ठीक है ना, जो बचाव पार्ट है वो।